हम सब चाहते हैं अपने बच्चे स्पेशल फील करें, ये सबकी चाहत होती है और आजकल के लिए ये एक बहुत ही कॉमन बात है, कॉमन प्रैक्टिस है। जैसे कि एग्ज़ाम अच्छा होने से उनको बहुत प्रेज़ करना, लोगों के सामने रिकॉग्नाइज़ करना और गिफ्ट्स ला के देना। बर्थडे होता है जब तो उनको बहुत सारे उनके लिए अरेंजमेंट्स करना। तो ऐसे कुछ एक्टिविटी, ऐसे कुछ प्रैक्टिस जो है आजकल बहुत कॉमन है, जो कि बच्चों को स्पेशल फील करवाता है। ये कॉमन प्रैक्टिस तो है दोस्तों, लेकिन क्या ये एक हेल्दी प्रैक्टिस है? बच्चों को स्पेशल फील होना ज़्यादा ज़रूरी है या सिक्योर फील होना ज़्यादा ज़रूरी है, लव फील होना ज़्यादा ज़रूरी है? तो इसके बारे में, इस स्टेटमेंट के बारे में आज चलिए हम डिस्कस करते हैं with the great book the Wisdom Bridge, written by हमारे प्यारे daaji Kamlesh D Patel जी। तो दोस्तों, यहाँ पर हम पेरेंटिंग के नौ प्रिंसिपल सीख रहे हैं। आज का हमारा पहला टीचिंग है, पहला principle, raising a child still takes a village. तो इस प्रिंसिपल को हम दो पार्ट में डिस्कस करेंगे। पहले हम जानेंगे कि एग्जैक्टली विलेज क्या है और ये क्यों ज़रूरी है एक बच्चे के लिए, और दूसरे पार्ट में हम डिस्कस करेंगे कि इस विलेज को कैसे क्रिएट किया जाए। तो चलिए चलते हैं बुक के थ्रू। जैसे कि हमने शुरुआत की कि हम चाहते हैं हमारे बच्चे स्पेशल फील करें, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या ये सही है? हर अच्छी बात सही नहीं होती दोस्तों। देखिए इसका क्या असर पड़ता है आप तब जान पाएंगे जब थोड़ा सा खुद के पास्ट में जाके कंपेयर करेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ पर दाजी अपने पास्ट में गए हैं, अपने गांव में गए हैं, अपने बचपन में गए हैं। हम चलते हैं उनके साथ, अपने बचपन के साथ, वो गांव में जहाँ पर हम लोग पैदा हुए थे। कितनी अच्छी एनवायरनमेंट थी, हमें कोई भी खाने को दे देता था। गांव के हर पड़ोसी हमारा चाचा चाची मामा मामी लगते थे। हमें प्यास लगने से हमें पानी बोतल की ज़रूरत नहीं होती थी, कोई भी हमारे चाचा के घर में जाके हम पानी पी लेते थे। तबीयत खराब लगने से हम किसी के घर में भी सो जाते थे। अगर माँ घर में नहीं है तो किसी के घर में भी खा लो, ऐसा कुछ होता था। याद आ रहा है? देखिए ये जो एक फीलिंग्स होता था वो इसलिए होता था क्योंकि हर बच्चा हर किसी के लिए नॉर्मल होते थे, किसी के अंदर वो अनइक्वालिटी नहीं थी, हर किसी के अंदर वो इक्वालिटी वा, वाली जो भावना है वो प्रेजेंट थी। तो बच्चे वहाँ पर सिक्योर फील करते थे अपने आप को, लव्ड फील करते थे अपने आप को।
देखिए, ये नहीं बोला जा रहा है कि आगे की सारी चीज़ें अच्छी थी, अभी सब गड़बड़ हो गई। बोला ये जा रहा है कि आगे की लाइफ जो है, जो पास्ट की लाइफ है, वो इजी नहीं था लेकिन सिंपल था, और अभी की जो लाइफ है वो इजी है लेकिन सिंपल नहीं है। अभी आजकल हम क्या करते हैं, अपने बच्चे को हम स्पेशल फील करने में हम कोई कसर नहीं छोड़ते, और ये फीलिंग्स क्या करती है दोस्तों, धीरे-धीरे उनके मन में कंपैरिजन क्रिएट करती है, और ये कंपैरिजन आगे चल के कंपटीशन में कन्वर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चों के ऊपर एक सोशल प्रेशर आ जाता है। उनको लगता है कि मेरे माँ-बाप मुझे इसलिए अच्छा पा रहे हैं क्योंकि मैं क्लास में टॉप कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे गोल्ड मेडल मिल रहा है, इसी वजह से मेरे माँ-बाप मुझे प्रेज कर रहे हैं, इसी वजह से उनका प्यार है। तो वो जो कनेक्शन है वो फील नहीं करते। और हम, हमें तो लगता है कि हम एनकरेज कर रहे हैं, लेकिन वो एनकरेजमेंट धीरे-धीरे उनके मन में एक मेंटल सोशल प्रेशर बन जाता है। उनको लगता है कि नहीं, मुझे टॉप करना ही पड़ेगा। तो पढ़ाई उनके लिए एक मज़ेदार चीज़ें नहीं रहती, एक रेस होती है। ज़िंदगी उनके लिए एक गेम, एक फन नहीं, बल्कि एक स्ट्रगल, एक रेस बन जाती है, जहाँ पर वो हर हाल में जीतने की कोशिश करते हैं, हार को वो सामना नहीं कर पाते। और उसके परिणाम स्वरूप ये होता है कि आजकल के बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा लोनली फील करते हैं। और बड़े दुख के साथ हम ये बोल बोल रहे हैं कि हमारा भारत डिप्रेशन और एंजाइटी में सेकेंड नंबर पर है। इसका कारण क्या है दोस्तों? ये अनइक्वालिटी फीलिंग्स जो कि हम पेरेंट्स से शुरू होती है। तो बड़े ही ध्यान से इस चीज़ को लक्ष्य कीजिए कि हम क्या कर रहे हैं, जो चीज़ हम कर रहे हैं क्या वो सही है। नहीं दोस्तों, जैसे कि हमने बोला, हर अच्छी अच्छी लगने वाली बात सही नहीं होती। तो बच्चों को स्पेशल फील करवाने से ज़्यादा ज़रूरी है उनको लव्ड फील करवाया जाए, सिक्योर फील करवाया जाए, वो लोनली ना फील करें और अपने आप को नॉर्मल समझें, ताकि ज़िंदगी उनके लिए फ़न बन सके, एक गेम बन सके जिसको वो एंजॉय कर सके। और ये कब बनेगा? जब हम एक विलेज बना पाएंगे, क्योंकि कम्युनिकेशन की वजह से और जैसे ही दुनिया बदलती गई, हमारे रिश्ते बदलते गए, हम ज़्यादा पैसे कमा, हमें ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ी, हम कमाने के लिए बाहर जाने लगे, तो वो एनवायरनमेंट नहीं रहा। पहले की जो चाचा चाची, मामा मामी, दादा दादी जो भी थे, वो एनवायरनमेंट आजकल नहीं रहा जहाँ पर बच्चे सिक्योर फील कर रहे थे। लेकिन हम उस एनवायरनमेंट को फिर से क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो कि एसोसिएशन बना के विकास कर सकता है, जिसके पास ये कैपेसिटी है, लेकिन उसके लिए हमें उस पर ध्यान देना पड़ेगा। और वो गांव हम ऑब्वियसली क्रिएट फिर से कर सकते हैं जहां हमारे बच्चे सिक्योरली रेज हो सके। और वो गांव हम कैसे क्रिएट करेंगे अगले चैप्टर में देखेंगे। इस चैप्टर में दाजी हमें ये बता रहे हैं कि village is not a place, ये कुछ लोगों को लेके एक गांव बनता है और वैसे ही कुछ लोग हमें चाहिए अपने बच्चों को रेज करने के लिए। वो गांव हमें फिर से चाहिए जो कि हम क्रिएट करने वाले हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर में। तो thank you so much for watching. Go through the book, please go through the book and stay tuned with my channel. और प्लीज़ अगर आपके कोई भी, आपके मन में कोई भी थॉट चल रहे हैं तो please do suggest me and interact me with my comment box. And thank you so much. Bye.